इंडिया में लॉन्च होने वाला है जल्द ही रेडमी की तरफ से रेडमी का नोट 11 Pro Max। अब आपको अगर इस फ़ोन के बारे में स्पेसिफिकेशन जाननी है तो इस वीडियो को यार कंटिन्यू ज़रूर देखना। तो ज़्यादा आपका टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये फ़ोन डुअल 5G के साथ होने वाला है। इस फ़ोन के अंदर आपको एंड्रॉयड 12 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। इस फ़ोन में आपको पीछे की तरफ थ्री कैमरा देखने को मिलेंगे, जिसमें से मेन कैमरा होगा 108 मेगापिक्सल का, जो कि काफ़ी बड़ा यहाँ पे हाईलाइट फीचर है इस फ़ोन का। और इसमें आपको सोनी का न्यू सेंसर देखने को मिलेगा। बात करें फ्रंट कैमरा के बारे में तो यहाँ पर आपको 44 मेगापिक्सल का न्यू सेंसर का कैमरा देखने को मिलेगा। बात करते हैं इस फ़ोन की डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पर आपको इस फ़ोन के अंदर डिस्प्ले देखने को मिलेगा 6.7 इंच का सुपर एमोलेड पैनल, साथ में 120 हाईएस्ट रिफ्रेश रेट के साथ में देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं कि इस फ़ोन के अंदर आपको डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस फ़ोन की बैटरी के बारे में तो इस फ़ोन के अंदर आपको 6000 की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि लॉन्ग टाइम तक चलेगी। बात करते हैं इस फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में, जो कि काफ़ी लोग जानना चाहते हैं, मुझे पता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दूं, इस फ़ोन के अंदर आपको ट्रिपल एट का बड़ा प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि डुअल 5G को सपोर्ट करता है। चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि ये फ़ोन इंडिया के अंदर किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा। तो यहाँ पे जो एट जी बी दो सौ छप्पन जी बी वाला फ़ोन है वो आपको तीस हज़ार के अंदर ही देखने को मिल जाएगा। एंड गाइस बाकी जो छः जी बी रैम वाले फ़ोन है वो भी मतलब ट्वेंटी फोर थाउजेंड के आसपास आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो गाइज़ ये फ़ोन भी जल्द ही आने वाला है, इंडिया के अंदर जल्द ही लॉन्च होने वाला है। और अगर आप लोग ऐसे अपडेटेड रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे सेट कर लीजिए, ताकि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye guys.